राजस्थान में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही सबकी नजरें टोंक विधानसभा सीट पर जाकर रुक गई हैं। देखिए, इस सीट से राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम और कांग्रेस नेता सचिन पायलट विधायक हैं और इस बार भारतीय जनता पार्टी के अलावा राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी यानी कि RLP और ऑल इंडिया मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि AIMIM की नजर भी इस सीट पर बनी हुई है, जिसने कांग्रेस की मुसीबतें और बढ़ा दी हैं। ऐसे में भाजपा ने सचिन पायलट को घेरने के लिए तीन गुर्जर नेताओं को चुनावी मैदान में उतार दिया है। कर्नल किरोड़ी बैंसला के बेटे विजय बैंसला को देवली उनियारा से प्रत्याशी बनाकर BJP ने साफ संकेत दिया है कि 2023 विधानसभा चुनाव में पायलट को गुर्जर कार्ड से ही घेर कर उन्हें टोंक तक ही सीमित कर दिया जाएगा। इससे पहले BJP ने दक्षिण दिल्ली से सांसद रमेश बिधूड़ी को टोंक जिले का प्रभारी बनाने का ऐलान किया था। वहीं सांसद सुखबीर सिंह जैनापुरिया पहले ही यहां से सांसद हैं। BJP के इस ट्रिपल गुर्जर अटैक प्लान से पायलट की मुसीबतें बढ़ती हुई प्रतीत हो रही हैं। भाजपा की रणनीति भी यही है कि सचिन पायलट को टोंक में ही घेरकर राजस्थान की बाकी सीटों पर पायलट फैक्टर को खत्म कर दिया जाए। राजस्थान में गुर्जर आरक्षण के नायक स्वर्गीय कर्नल किरोड़ी बैंसला के बेटे विजय बैंसला को देवली उनियारा से टिकट दिया गया है, तो भाजपा ने अपने फायर ब्रांड नेता रमेश बिधूड़ी को टोंक जिले का प्रभारी बना दिया। टोंक सवाई माधोपुर सांसद सुखबीर सिंह जैनापुरिया पहले सांसद हैं और पायलट के खिलाफ बोलने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। ऐसे में बड़ा सवाल ये उठता है कि टोंक के गुर्जर भले ही पायलट को वोट करें, लेकिन जिले में चारों सीटों पर पायलट की पार नहीं पड़ने वाली है और सचिन पायलट को अब अपना किला मजबूत करना है तो गिद्ध सी दृष्टि से टोंक पर नजर गड़ाकर टोंक में ही रहना होगा, क्योंकि एक बार अगर गुर्जर मतदाता की जरा सी भी खिसकी तो पायलट की टोंक से दूसरी बार विधानसभा पहुंचने की राह भी मुश्किल हो सकती है। टोंक की सियासत का इतिहास गवाह है कि इस सीट से लगातार दो बार जीत का कारनामा दो बार ही हुआ है और आज तक कभी भी यहां से कोई कांग्रेस का प्रत्याशी दो बार जीत नहीं सका है। चुनावी मौसम में भाजपा और कांग्रेस दोनों ही दल अपनी अपनी चाल चलना शुरू कर चुके हैं, पर लोकतंत्र में मतदाता ही सब कुछ होता है और कौन किसको शह देगा और किसकी होगी मात, ये होगी देखने वाली बात आने वाले समय में।